डियर स्टूडेंट, मैं RAKESH SOLANKI आपका अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अक्टूबर के एग्ज़ाम आने वाले हैं और अक्टूबर एग्ज़ाम के लिए न्यू सिलेबस के हिसाब से न्यू वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूं। तो इस बार मैं आपको बताना चाहता हूं क्लास टेंथ के लिए हिंदी, इंग्लिश, एसएसटी अर्थात सामाजिक विज्ञान, home science, data entry, painting और साइंस की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। New syllabus, new question answer, most important question answer. तो आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं class tenth painting subject, subject code 225। Painting subject का जो थ्योरी वाला पेपर आता है, जिसको आप एग्जामिनेशन हॉल में देके आते हैं, टोटल टाइम ड्यूरेशन होता है 1 घंटे 30 मिनट और मार्क्स होते हैं 30। प्रैक्टिकल और असाइनमेंट को मिलाकर होते हैं आपके 70 मार्क्स। तो अब हम इस वीडियो में बात करेंगे 30 मार्क्स की। तो पेपर को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में जो क्वेश्चन आते हैं 6, 1 से लेके 6 तक एमसीक्यू। सेक्शन बी में आते हैं 7 से लेकर 15 तक और सेक्शन सी में आते हैं 16 से 21 तक। जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसको पीडीएफ के रूप में भी मैं आप तक पहुंचा रहा हूं और उस पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। आपके सिलेबस में 6 चैप्टर हैं, पाठ 1, पाठ 2, पाठ 5, पाठ 7, पाठ 8, पाठ 9, यानी कि लेसन 1, 2, 5, 7, 8 और 9। ये चैप्टर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं सारे के सारे महत्वपूर्ण painting और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। डियर स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, जब आपका painting का पेपर आएगा तो आपको कलर वगैरह कुछ नहीं लेके जाना है, क्योंकि painting का पेपर थ्योरेटिकल होता है। painting के पेपर में बिल्कुल भी कलर ब्रश का यूज़ नहीं होता है। आप बहुत इजीली इस पेपर को करके आएंगे और सिर्फ इसमें आपको थ्योरी के ही क्वेश्चन आते हैं, painting बनवाने के लिए नहीं आती। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले पार्ट 1। अब आपकी स्क्रीन पर एक painting आएगी और उस painting को मैं डिस्क्राइब करूंगा। आप आराम से बैठ जाइए, सुनिए और समझिए। वन टाइम वॉच वीडियो है, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और आपका पूरा सिलेबस इसमें कवर हो जाएगा। दूसरी वीडियो आएगी painting की, उसमें मैं आपके सारे एमसीक्यू ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस को कवर करा दूंगा जो सेक्शन ए से रिलेटेड होगी।
अब बात करते हैं painting नंबर एक, जो पार्ट नंबर एक में से ली गई है। आपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है नृत्यांगना यानी कि नृत्य करती हुई लड़की। यह धातु से बनी हुई एक मूर्ति है जिसका आकार लगभग चार इंच है। यह कहा जाता है कि यह हड़प्पा काल की मूर्ति है और इसका प्राप्ति स्थान मोहनजोदाड़ो है। वर्तमान में यह मूर्ति भारतीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखी है। इस मूर्ति की विशेषता आप देख रहे हैं, इस मूर्ति ने कोई भी कपड़ा नहीं पहना, यानी कि एक निर्वस्त्र लड़की को दिखाया गया है। बालों में बात करते हैं तो इसका एक जूड़ा है, एक हाथ इसका कमर पे है और दूसरे हाथ में काफी चूड़ियां हैं। तो इसको नृत्य करती लड़की अर्थात डांसिंग गर्ल कहा जाता है। यह किसने बनाई थी इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं है, तो कलाकार अज्ञात है। अब बात करते हैं रामपुरवा बुल कैपिटल। तो यह बुल की जो मूर्ति है यह रामपुर में मिली है, रामपुरवा में मिली है, तो इसका नाम रख दिया गया रामपुरवा बुल कैपिटल। इसका आकार लगभग सात फीट है और कलाकार इसका भी अज्ञात है। यह अब तक नहीं पता चला कि यह मूर्ति किसने बनाई थी। इस मूर्ति को बनाने में बालू पत्थर अर्थात बालू का पत्थर का प्रयोग किया गया है। मौर्य काल से इसका संबंध है और यह दूसरी और तीसरी शताब्दी की हो सकती है। वर्तमान में यह कोलकाता में है, जो भारतीय संग्रहालय है, म्यूजियम है, वहां पर रखी गई है। अब इस मूर्ति को आप गौर से देखते हैं तो यह उल्टे कमल पर बनाई गई है। इसमें एक बुल को दिखाया गया है, शक्तिशाली हष्ट पुष्ट बुल है, उल्टे कमल पे बनाया गया है। बल्लू का पत्थर अर्थात बल्लू का पत्थर, बालू पत्थर का प्रयोग किया गया है। सात फीट इसका आकार है और रामपुरवा में यह मिली थी, इसलिए इसको बोला गया रामपुरवा बुल कैपिटल। अब चलते हैं पाठ एक का ही तीसरा चित्र। यह है अश्वेत राजकुमारी और इंग्लिश में इसे बोलते हैं ब्लैक प्रिंसेस। अश्वेत राजकुमारी का चित्र अजंता में मिला है। अजंता की जो गुफा है वहां पर, पहले मैं आपको बता दूं, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में अजंता की गुफा है। वहां पर दीवार पर भीति, भीत यानी कि भीत अर्थात दीवार पर यह चित्र बनाया गया है। तो इस चित्र का जो आकार है 20 गुणा छह फीट, 20 गुणा छह फीट लगभग यह इसका आकार है और कलाकार इसका भी अज्ञात है। यह अब तक नहीं पता चल पाया कि यह भीति चित्र किसमें बनाया है। अब बात करते हैं अश्वेत राजकुमारी के चित्र की। अश्वेत राजकुमारी यानी कि काली राजकुमारी, गले में इसके मोतियों की माला है। काफी मनमोहक चित्र है जो दीवार पर बनाया गया है।
अब चलते हैं हम पार्ट नंबर दो की तरफ। यह भी आपके सिलेबस का हिस्सा है जो न्यू सिलेबस है। सबसे पहले हम बात करते हैं अर्जुन का चिंतन अर्थात गंगा अवतरण। यह शिलाखंड पर उभारी गई एक मूर्ति है। इसमें अर्जुन को दिखाया गया है, देवताओं को दिखाया गया है, ऋषि मुनियों को दिखाया गया है। यहाँ पर एक हाथी भी आपको दिखाई पड़ रहा है। अर्जुन गंगा जी का अवतरण कराने के लिए गंगा जी की आराधना कर रहे हैं, देवता प्रसन्न हो रहे हैं, ऋषि मुनि तपस्या कर रहे हैं। हिरन भी दिखाए गए हैं, हाथी भी दिखाया गया है, कुछ सांप भी दिखाए गए हैं। तो यह बहुत ही महीन और बारीक काम किया गया है एक शिलालेख पर अर्जुन का चिंतन, जो कहाँ पे मिला था? मामल्लपुरम, चेन्नई। अगली जो मूर्ति है वो है गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण। गोवर्धन पर्वत को उठाते हुए कृष्ण जो मिले हैं बेलूर, बेलूर में यह मूर्ति मिली है और इसका आकार है तीन फीट। कलाकार इसका भी अज्ञात है। इसमें भगवान कृष्ण को दिखाया गया है जो गोवर्धन पर्वत को उठा रहे हैं। भगवान कृष्ण का जो शरीर है काफी लचीला दिखाया गया है। इस मूर्ति में गाय भी दिखाई गई हैं, गोपियां भी दिखाई गई हैं और कलाकार इसका अज्ञात है। और इसका जो आकार है वो तीन फीट है, बेलूर में मिली है और यह पत्थर से, अगर हम माध्यम बात करते हैं किस प्रकार बनाई गई है, यह पत्थर से बनाई गई है। पाठ दो में से ही अगली मूर्ति है कोणार्क की सुर सुंदरी। सुंदरी यानी कि बहुत ही सुंदर मूर्ति है। माध्यम यानी कि पत्थर से है। समय जो माना जाता है बारहवीं शताब्दी के आसपास माना जाता है। गंग राजवंश से इसका संबंध है और जो कोणार्क जो जगह है वो उड़ीसा में है। तो इसमें एक सुर सुंदरी को दिखाया गया है जो काफी सुंदर है। इसका बदन काफी लचीला है। इसके हाथ में ढोलक भी है यानी कि ड्रम भी है, ये उसको प्ले कर रही है और इसके शरीर पर श्रृंगार किया गया है, काफी मालाएं दिखाई गई हैं और यह बहुत ही सुंदर दिखाई पड़ती है। यहाँ पर बहुत ही आभूषणों का प्रयोग किया गया है। इस मूर्ति को बहुत ही कोमलता से गढ़ा गया है। तो यह था आपका पाठ दो। अब बात करते हैं पाठ नंबर पांच की और पाठ नंबर पांच है पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली में हुआ था, चौदहवीं शताब्दी में हुआ था। जब आप सामाजिक विज्ञान की वीडियो देखेंगे तो आपको इस बारे में बहुत ज्यादा समझाऊंगा मैं। यहाँ पर जो पहला चित्र है वो है वीनस का जन्म। वीनस का जन्म जो चित्र है वो बनाया है Sandro Botticelli. I repeat, Sandro Botticelli ने यह चित्र बनाया है। कैनवास पे बनाया गया है, डिस्टेम्पर पे बनाया गया है और इसका जो समय था यानी कि जो काल था वो है 1485 टू 1486। पुनर्जागरण से इसका संबंध है।
स्क्रीन पर आप चित्र देख रहे हैं और आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा वीनस। वीनस यानी कि एक देवी हैं और वह निर्वस्त्र हैं, यानी कि कपड़े नहीं पहने हैं। अब यहाँ पर पवनदेव, पवनदेव उन पर पवन अर्थात हवा फेंक रहे हैं और दूसरी देवी जो ऋतु की देवी हैं उन्हें एक कपड़ा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर वीनस को काफी सुंदर दिखाया गया है, गर्दन काफी लंबी है और कंधा एक तरफ उनका झुक रहा है। तो यह देवी काफी सुंदर दिखाई पड़ रही है। वीनस का चित्र किसने बनाया है? सैंड्रो बोत्तिचेल्ली। अब हम बात करते हैं पुनर्जागरण काल के दूसरे चित्र की, जिसका नाम है मोनालिसा। अधिकतर आपने यह चित्र देखा होगा। मोनालिसा का चित्र बनाया है लियोनार्डो दा विंची। यह चित्र बहुत ही मनमोहक सुंदर है, बहुत ही महंगा चित्र है, बहुत ही महंगी painting है। 16वीं शताब्दी में यह चित्र बनाया गया। पुनर्जागरण काल से इसका संबंध है और इसकी विशेषता यह है, यह पहाड़ी लकड़ी पर तेलीय रंग यानी कि ऑयल कलर से बनाया गया है, लकड़ी पर बनाया गया है। अगर आप इस चित्र को गौर से देखते हैं तो ऐसा लगेगा कि मोनालिसा आपकी तरफ देखकर मुस्कुरा रही है। और इस चित्र की जो विशेषता है, इस चित्र में मोनालिसा के फेस पर जो आईब्रो होती हैं वो बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि कोई भी बाल वहां पर नहीं है, पलकों के ऊपर बाल नहीं है। यह इस चित्र की विशेषता है। लकड़ी पर बनाया है, लियोनार्डो दा विंची ने यह चित्र बनाया है, जिसका संबंध है पुनर्जागरण काल से। अब बात करते हैं अगली मूर्ति की तरफ। अगली जो मूर्ति है उसका नाम है द पाइटा और पिएता। यह सफेद संगमरमर से बनी हुई मूर्ति है और इसको जो बनाया है माइकल एंजलो ने। इसका जो काल है यानी कि कब बनाया था, 1498 से 1499 तक है। इस मूर्ति में ईसा मसीह को उनकी मां मैरी की गोद में मरी हुई हालत में दिखाया गया है। ईसा मसीह का निर्जीव शरीर उनकी मां मैरी की गोद में है और मैरी को काफी दुख भरी हालत में दिखाया गया है। अब चलते हैं पार्ट पांच के ही अगले चित्र की तरफ, जिसका नाम है the night watch. The night watch नाम का चित्र रेम्ब्रा ने बनाया है, कैनवास पे बनाया है, ऑयल कलर से बनाया है और जो साल थी वो थी 1642 और इसका संबंध भी किससे है? पुनर्जागरण से है। The night watch जो चित्र है उसमें एक कमांडर को दिखाया गया है, वो अपने साथी सिपाहियों को कुछ समझा रहा है। इस चित्र में एक कमांडर को बताया गया है जो अपने साथी सिपाहियों को कुछ आदेश दे रहा है या समझा रहा है। यह चित्र काफी प्रभावशाली चित्र है the night watch और बनाने वाले हैं रेम्ब्रा। 1642 में कैनवास पे बनाया है। तो ये थे हमारे पार्ट पांच के चारों चित्र और मूर्तियां।
अब हो गए आपके पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट पांच, यानी कि चैप्टर नंबर फाइव। अब चलते हैं पार्ट नंबर सात की तरफ, जिसका नाम है घनवाद तथा अमूर्तकाल। देखिए घनवाद, घनवाद की जो विशेषता है, यहाँ पर जो चित्र बनाए गए हैं घन अर्थात ज्यामिति के रूप में बनाए गए हैं। घनवाद का सबसे पहला महत्वपूर्ण चित्र है man with violin. Man with violin जो चित्र है वह कैनवास पे बनाया गया है, 1912 में बनाया गया है और इसको बनाने वाले हैं पिकासो। पिकासो ने यह चित्र बनाया है मैन विद वायलन, घन के रूप में बनाया है और यहाँ पर एक मनुष्य को दिखाया गया है, एक आदमी को दिखाया गया है जिसके हाथ में वायलन है। तो ये था मैन विद वायलन। अब चलते हैं हम घनवाद के ही दूसरे चित्र की तरफ, जिसका नाम है परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी। क्या नाम है? Persistence of memory. यह भी कैनवास पर बनाया गया है, ऑयल कलर से बनाया गया है, 1931 में बनाया गया है और इसके कलाकार का नाम है सल्वादोर डाली। मैं दोबारा बोलता हूं, सल्वादोर डाली। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इस चित्र में तीन घड़ियां आपको दिखाई पड़ रही हैं, जो घड़ियां पिघल रही हैं, जिसका संबंध है कि समय काफी तेजी से आगे बढ़ता है और उसी प्रकार मनुष्य का जीवन भी काफी तेजी से आगे बढ़ जाता है। समय किसी के लिए नहीं रुकता। एक घड़ी पेड़ पर है और एक घड़ी आपको एक सीपी पे दिखाई पड़ रही है और एक पत्थर पर घड़ी दिख रही है और यह घड़ियां काफी तेजी से पिघल रही हैं, जो समाप्त होते हुए जीवन का प्रतीक हैं। अब चलते हैं पाठ नंबर आठ की तरफ, समकालीन भारतीय कला। समकालीन भारतीय कला, यहाँ पर भारत के कलाकार के बारे में बताया जाएगा और सबसे पहले बहुत ही सुंदर चित्र है हंस दमयंती, इंग्लिश में ऐसे बोलते हैं हंसा दमयंती का चित्र। हंसा दमयंती का चित्र है, राजा रवि वर्मा ने बनाया है। मुझे यह व्यक्तिगत रूप से काफी पसंद है। यह कैनवास पे बनाया गया है, ऑयल कलर से बनाया गया है। इसमें दमयंती को दिखाया गया है। दमयंती एक काफी सुंदर महिला है जिसने रेड कलर की साड़ी पहन रखी है और साड़ी के जो किनारे हैं वो गोल्डन हैं और हंस है। हंस दमयंती को एक संदेश दे रहा है और संदेश किसका संदेश है? राजा नल का संदेश है, जो दमयंती का प्रेमी है और दमयंती काफी ध्यानपूर्वक हंस की बात सुन रही है। तो हंसा दमयंती का चित्र किसने बनाया है? राजा रवि वर्मा ने बनाया है, कैनवास पे बनाया गया है। दमयंती यहाँ पर महिला है और हंस यहाँ पर एक पक्षी है जो दमयंती को उसके प्रेमी राजा नल का संदेश सुना रहा है।
अब चलते हैं हम अगले चित्र की तरफ, जो है ब्रह्मचारीज। ब्रह्मचारीज यानी कि जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो, यहाँ पर आपको चित्र में पांच ब्रह्मचारी दिख रहे हैं, जिन्होंने जनेऊ पहन रखा है, नीचे लुंगी पहन रखी है और ऊपर के हिस्से में कुछ भी नहीं पहन रखा। कैनवास पर बनाया है। अमृता शेरगिल ने यह चित्र बनाया है। अमृता शेरगिल ने यह चित्र बनाया है। वर्तमान में यह चित्र नई दिल्ली स्थित आधुनिक कला का राष्ट्रीय संग्रहालय जो है वहां पर रखा है, यानी कि नई दिल्ली के म्यूजियम में यह चित्र रखा हुआ है। अमृता शेरगिल ने बनाया है। यहाँ पर जो ब्रह्मचारी हैं, जो प्रमुख ब्रह्मचारी हैं, जिनके सर पर टीका लगा हुआ है, वो अपने साथियों को कुछ समझा रहे हैं। बहुत ही सुंदर चित्र है ब्रह्मचारी। अब चलते हैं हम द ऑट्रियम। द ऑट्रियम नाम का जो चित्र है उसको बनाया है गगनेंद्र नाथ टैगोर। कागज पर पानी के रंग, क्या मतलब है इसका? कागज पर पानी के रंग, द ऑट्रियम। इसको बनाया गया था वर्ष 1920 में, गगनेंद्र नाथ टैगोर ने बनाया है। घन के आकार का यहां भी प्रयोग किया गया है। अब चलते हैं पाठ नंबर 9 की तरफ, और यहां पर जो पहला चित्र है वो है वर्लपूल। वर्लपूल इस चित्र को बनाया है कृष्णा रेड्डी ने, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में बनाया गया है और इसका आकार है 37.5 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई 49.5 सेंटीमीटर। यह कागज पर बनाया गया चित्र है। कृष्णा रेड्डी जो अपने समय के बहुत अच्छे चित्रकार थे, उन्होंने यह चित्र बनाया है। पाठ नंबर 9 का अगला जो चित्र है वो है मेडिवल सेंट। मेडिवल सेंट बनाया है विनोद बिहारी मुखर्जी ने। विनोद बिहारी मुखर्जी ने। ऐसा कहा जाता है कि यह चित्र बनाया गया था 1947 में। यह एक भीति चित्र है। यहाँ पर आपको सेंट दिखाई देंगे और यहाँ पर अगर आप चित्र को गौर से देख रहे हैं तो एक जो प्रमुख सेंट है उनकी लंबाई काफी ज्यादा है। मेडिवल सेंट जो चित्र है इसमें क्या किया गया है, प्लास्टर, प्लास्टर और चूने को मिलाकर पहले दीवार को गीला किया गया है, फिर उस दीवार पर रंग का प्रयोग करते हुए इस चित्र को बनाया गया है। इस चित्र में जो सेंट दिखाई पड़ रहे हैं यानी कि साधु संत दिखाई पड़ रहे हैं, उनकी लंबाई काफी अधिक है। अब बात करते हैं पार्ट नंबर 9 के अगले चित्र की तरफ, landscape in red. Landscape in red इसको बनाने वाले जो कलाकार हैं फ्रांसिस न्यूटन सोजा, और इसका जो समय था 1961 था। इसको भी ऑयल कलर से बनाया गया है और इसका जो आकार है 78.7 इंटू 132.1 सेंटीमीटर है।
एफ एन सोज्जा का जो जन्म था वो गोवा में हुआ था और उनकी पढ़ाई हुई थी मुंबई में। डियर स्टूडेंट, ये थे आपके class tenth painting subject code 225 के सारे महत्वपूर्ण चित्र, painting और मूर्तियां। मैं आपको फिर बताना चाहूँगा, थ्योरी ही आएगी, चित्र बनवाने के लिए पेपर में नहीं आते। चित्र हमेशा प्रैक्टिकल में बनाए जाते हैं। 30 मार्क्स का आपका पेपर होगा और आपको समय मिलेगा 1 घंटे 30 मिनट। टोटल 21 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। painting विषय पर मैं आपको दो वीडियो बना के दे रहा हूँ। पहली वीडियो मैंने आपको बना दी है, दूसरी वीडियो में मैं आपके सारे सेक्शन ए और सेक्शन बी के महत्वपूर्ण प्रश्न कवर अप कर दूंगा। जो कुछ भी मैंने आपको इस वीडियो में पढ़ाया है वह सब एक PDF के रूप में आप तक पहुंचा रहा हूं और PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको दे दिया है। बहुत जल्दी आपकी क्लास टेंथ painting की दूसरी वीडियो भी लेके आऊँगा। मैं आपको बताता हूँ, क्लास टेंथ में Hindi, English, SST, home science, painting, data entry और साइंस सब्जेक्ट के वीडियो आपको इस चैनल पर बहुत जल्दी मिल जाएंगे। बिल्कुल भी चिंता ना करें, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको सारे वीडियो मिलेंगे। चैनल को देखने के लिए, वीडियो को समझने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।